सब्सक्राइए अंद्स फीज़ने की सिरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूं राज की यह वडियो माइक्रोप टैक्सेस की है और गर आपको मैईक्रोप टैक्सेस समज में नहीं आती है इस वडियो को देखने को एक दम समज में आएगी इसकी पूरी गैरंटिय है इस वीडियो को ध्यान से देख लिए बस ठीक है तो यहां से 7 यूज करते हो तो भी दिखेगा तो यहां पर यहां से यहां पर बहुत सारे टेंपलेट का यूज करना आपको नया डेटावेस बनाना है और यहां पर जाके क्लिक करना होगा जैसे क्लिक करेंगे तो सिनरियो कुछ इस तरीके का आएगा ठीक है अब यहां पर चाहिए तो आप डेटावेस का नाम चेंज कर सकते हैं यहां पर database का extension दिया है file extension देख सकते हैं यह फाइल extension है database का तो यहाँ पर create पे click कर देते हैं चाहे तो नाम change कर सकते हैं लेकिन चलिए हम create पे click कर देते हैं और यहाँ पर आपको दो दोनों के खास अपने अलग मतलब ठीक है तो फिलहाला में design करना है database अब इस टेबल को कोई नाम दे सकते हैं आप तो default table 1 भी रहने दे सकते हैं चलिए हम इसे नाम दे देते हैं लाइक सपोस्ट कीजिए मैं आप देता हूं student यानि student table तो यह student table हमने नाम दे ठीक है अब यहाँ पर आते हैं तो यहाँ देखिए आपको primary की लिखता होगा यह primary की है अब यह primary की क्या हो यह देखिए यह आपको excel में नहीं मिलेगा आप पने excel जरूर सिखा होगा लेकिन excel में आपको मिलेगा है ठीक है तो फिर कहां मिलेगा यह सर्फ मिलता है database software में अब देखिए Microsoft Access एक database software है Microsoft Access के अलावा बात करें तो Microsoft SQL Server Management Studio है वो भी database software है आप बात कर सकते हैं MySQL के बारे में वो भी database software है इसके अलावा Oracle भी database software है इसी तरिक से Microsoft Access बहुत ज्यादा popular database software है तो database में कीज का concept होता है ठीक है और Excel के spreadsheet है तो उहां कीज का concept आपको नहीं मिलेगा ठीक है यह बात ध्यान रखेगा अब यहां पर क्या करना है कोई unique ऐसी field डालीए जो unique हो अब यह unique field क्या होती है जैसे मालीज आपने यहां पे कर दिया roll number या registration number तो यह unique हो जाएगा देख यह registration ID या registration number कर देते हैं registration ID कर दिया यह underscore लगाया है ठीक है यह आप देखेए यह data type है तो यहां पर data type decide होता है जैसे कोई भी letter या character या numbers आप लिखते हैं तो उसका अलग-अलग data type होता है बच्छे तरके से यहां बहुत सारी data type किये गये हैं तो data type देख लीगे इसमें से registration ID को क्या रखना चाते हैं जैसे number अबर में तो खुद से number देता चल जाएगा और बाकी hyperlink रखना ही सकते है तो email की लिए हो सकता है ठीक है यहां पर text रख सकते हैं तो चले टेक्स्टी रख लेते हैं ठीक है और यहां पर name of student कर देते हैं तो मैं यहां पर underscore लगाके लिख रहा की बात आएगी तो कैसे किसी को प्रेक्ष कि को यहां पे adapt राइगी नमबर में यहाइगा और English यहां पर यहां पर आएगा तो यहां पर एक और सब्चेक सब्च्छर तो यहां पर . IST ङालने के पर क्या करना है यहां पर number रखना है ठीक है तो यह for subject हो गरौए और यहां पर पर ईवरेज निकालना यहां परसेंटेस करता हूं ठीक है तो यह परसेंटेस यहां पर रखेंगे सकता है प्लिब में अब यहाnd पूछा जा रहा था इक इस तरीके से आ जाएगा देख रहा है यह पूरा डीटेल कुछ तरीक से अब देख रहा है तो चलिए देखते हैं यहां पे यहां पर एक चीज़ है यहां पर एक चीज़ है यहां पर फॉर्मूला यूज कर सकते हैं यहां से पर यहां को जाएंगे और इन सारे फिल्ट को अड्करना है यहां उपर जो दिख रहा है नहीं है इसी पर क्लिक करिएगा और इसको ड्रैक करके यहां तो सारे फिल्ड्स आ गए ठीक है अब क्या करना है जब सारे फिल्ड्स आ जाएंगे तो हमें काम करना है हमें साइड में जाना है यह इस साइड ठीक है जैसे अभी हम साइंस में हैं हमें टोटल पर जाना है यहां पे टोटल पर आ जाएंगे और टोटल पर आके कैल्कुलेट करेंगे कैसे कैल्कुलेट करने दिखाता हूं कि कैसे ख़र्पाइब बढ़ा लेता हूं कि आपको असानी रहेगे यह कि यह कि इस तरीके से पॉइंट वाला जो है कोलन कहला बढ़ा बनाएगा और पहले सब्जक्क से कीजिए पहला सब्जेक कंप्यूटर है ठीक है प्लस का निशान लगाईए फिर दूसरा सब्जेक ध्यान रखेगा कि spelling mistake मत कीजिएगा spelling mistake होगा तब तो दिकत हो जाएगी ठीक है फिर यहाँ पर हिंदी कर दीजिएगा इस तरीके से ठीक है फिर प्लस कीजियेगा फिर यहां सब्सक्राइब चर तैस कीजिएगा पिर जैसे करता जा रहा हूं वैसा ही आपको करना है फिर सब्सक्राइब चीजिए और अगर कोई error नहीं आया तो आपका calculation विल्कुल सही से हो गया है अब आगे बढ़ना है percentage की तरफ तो percentage कैसे calculate होगा उसको भी दिखा देता हूं कि कैसे calculate करना है ठीक है तो यहां पर column लगा दीजिए और column लगा करके क्या करना है हमारा total के ही अंदर जो total आएगा उसी के अंदर percentage भी छिपा होगा ठीक है तो total को multiply कर दीजिए hundred से और चुकि कितने subject हैं अब यहां पर चलिए देखते हैं यहां पर सूरिया एक नाम लिख देते हैं और यहां पर 7788 जो भी यहां पर यह मार्क्स है को यहां पर फेडिंग कर दीजिए जो भी आप लगता हो कि हाँ यह मार्क्स मिला है यहां पर देख सकते हैं यह इस तरीके से आया हुआ है यह देखिए यह पॉइंट में भी कर रहा है देखना है यह इस तरीके से आप कर सकते हैं तो पहले तो आपको टेब यह हो गया, तो देख सकते हैं, यह भी calculate हो रहा है, आपने आप calculate हो रहा है, ठीक है, तो यह फाइदा है access का, आप ही query को हम save करेंगे, और मैं इसे student queue के नाम से save कर देता हूँ, यह student queue हो गया, और इसे save कर दिया हमने, जब save कर देंगे, तो फिर अब जरूवत पढ़े गया, हम कैसे बनाएंगे, तो यहाँ create पे जाएंगे, और यहाँ देखिए form बनाने के बहुत सारे options आपको दिख रहे होगे, आप चाहे तो form design से जा सकते हैं, चाहे तो multiple items लेके भी जा सकते हैं, चाहे तो split form बना सकते हैं, चाहे तो directly form बना सकते हैं, सीधा इस पे click करेंगे form आपक चुका है, लेकिन हम यहाँ से नहीं जाना चाहते हैं, हम तोड़ा manually इसको कराएंगे, कैसे कराएंगे यह दिखाता हूँ, यहाँ से create पे जाएंगे, create पे जाने कि मत क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए more form दिख रहा है, यहाँ पर आएंगे और हम form wizard से जाएंगे, wizard से चल ठीक है, और यहाँ से next करिए, और यहाँ से modify design पर जाके, और तुकि यह form बन रहा है, तो इसका नाम भी मैं change करूंगा, modify इसलिए किया, student F कर देता हूँ, तो यह form हमारा बन दिया, ठीक है, अब यह आया क्यों नहीं जड़ा देखिएगा, यहाँ से आप existing पर जाएंगे, ठीक है, अब यह सारे ही चीज़े यहाँ पर लेगे आई, एक, यह दो, ठीक है, इसको arrange कर सकते हैं, आप अच्छे से, बहतर तरीके से आप arrange कर सकते हैं, यह computer हो गया, ठीक है, तो अभी यह background black है, background को सही करने के लिए आपको यहाँ से जाना होगा, और जो भी आप background चाहते ठीक ठाक background दिखे, तो वो यहाँ से आजाएगी, ठीक है, यह आगया, अब यहाँ से इसको थोड़ा चोटा बड़ा कर सकते हैं, यहाँ से बढ़ा घटा सकते हैं, ताकि यह proper way में दिखे, बिल्कुल unarrange way में न दिखे, यहाँ से इसको चोटा कर दिया, और यहाँ से computer ले पिर यहाँ आगे, इस तरीके से carry on हमें करना है, यह हो गया, पिर यहाँ से यह हो गया, ठीक है, और इसको एकदम बहुतर तरीके से सजाना है, ताकि यह देखने में भी अच्छा लगे, ठीक है, यहाँ पर रख देते हैं, साइन्स, टोटल, यह साइन्स को यहाँ लेके आ जाते हैं, बाकी टोटल को उपर रखते हैं, ठीक है, तो यह टोटल है हमारा यहाँ पर यह पर सेंटेज है, ठीक है, तो यह सब कुछ आ चुका है, ठीक है, और एक चाहे तो इसमें कॉम्बो लगा सकते हैं, कॉम्बो कैसे लगाए, कॉम्बो लगाना बड़ा सार है, यहा और यहां से नेक्स्ट करके रजिस्टेशन आइडी के इसके सच करना है और यहां से जाकर और यह जो है गोटू नेक्स्ट रिकॉर्ड का इक बटन इंसर्ट करने जा रहा हूं यहां पर यहां पर यहां पर इस तरीके से नेक्स्ट रिकॉर्ड का बटन भी बटन करके तयार देख सकते हैं आप और भी बटन बना सकते हैं यहां से जाकर के प्रीवियस रिकॉर्ड या डिलीट रिकॉर्ड का भी बटन यहां से बहुत सारे बटन आपको मिल जाते हैं इसम एक कुछ चेंज़स करें आदे के यहां से हमने बनाया है क्या मैं बनाया है तो खैंज़स कर लेते हैं यहां से लिक कर दो आशेज के हमारे पास एक इस तरह के का सभ़्रं कर रिडि हैं झाल यहां से इसके पूडियों त psych Act video पहल जा झालते हैं यहां से अगर हम जाना चाहें, यहां से भी जा सकते हैं, यहां से वन करेंगे, तो बन आ जाएगा, जो भी चूज करेंगे, उसका ही record आपको दिखाई देगा, ठीक है, अब यह तो हमने form बना लिया है, ठीक है, इसको save कर लेते हैं, student app के नाम से save है यह, अब क्या आप report design करन चाहिए, और यहां से next करेंगे, और यहां पर student queue query आ रहा है, यहां पर student m query कर देते हैं, main query, ठीक है, इसी के बेस पर तो हमारा report create होगा, ठीक है, और यहां से modify पर जाके और फिनिश करेंगे, ठीक है, अब यह कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है, अब यह तो कि मैं इसको यहां से छोटा बड़ा कर सकते हैं, पूरा पूरा दिखाई पढ़ने लगेगा, यहां पर criteria में आना है, criteria, यह जो criteria देख रहा है, यहां पर आना है, और हमें कहना है कि हम form के अंदर search करेंगे, और यहां से exclamation लगाई है, और फिर किस के अंदर search करेंगे, तो य यह हमारा student Q है, student Q क्या नाम है, form के अंदर देखना है न तो student F है हमारा student F, student F नाम से form बना है, जो form है उसी के अंदर देखना है, तो यह हमने close किया, इसको student F लेख करके, और फिर यहां पर exclamation लगाएंगे, और अब registration ID, यहां registration ID के ही बेस पे हम तो search करेंगे, तो यह हो गया registration underscore ID, और इसको बन करके और यहां से, अब क्या करना है, save कर देना है, ठीक है, तो यह save कर दिया हमने, यह query जो है save हो गई, और अब इस query को close करेंगे, और close करके, अब हम जाएंगे कहां इसी query के अंदर, तो जब जाएंगे तो यह कुछ इस तरीके से दिखाएगा, ठीक है, अगर यहां पर one डालते हैं, तो यहां पर one वाले records आने चाहिए, ठीक है, अभी इसको close करते हैं, अभी देखते हैं, यहां पर देख सकते हैं, यहां पर देख सकते हैं, यहां पर यहां पर देख सकते हैं, अब हम report design करेंगे, ठीक है, तो यहां से create पर जाकर करके, report wizard पर ज यहां आप देखिए यह group by किया गया है यहां पर अगर आप दें grouping option तो registration ID को किसके साथ group करना है initial letter कुछ ऐसा दे सकते हैं तो फिलाल आप इसको normal ही रखते हैं और यहां से next करके next करके और यहां पे ब्लॉक में चाहिए कैसा चाहिए तो यह देख लिजेगा और यहां से next करके आप देखेंगे कि यहां पर आपको एक रिपोर्ट भी generate होती हुई नजर आएगी ठीक है अब यहां से आप यह ऐसे भी लेकर आ सकते हैं लाइन से यह देखिए यह कुछ इस तरीके से यह अब मार्क्स को इस साइड में रखता हूं तो यह कुछ इस तरीके से हो जाता है अब यह व्यूपे जाएंगे तो आपको इस तरीके से दिखाए देगा अब यहाँ पर 1 आ रहा है E01 तो यहां E01 था हमारा E01 की ही detail आपको दिखाए देगा यहाँ E01 का ही marg sheet अपको दिखाए देरा है ठीक है अगर आप यहां से change करत यहां से मैं क्या करता हूँ इस रो टू कर देता हूए उर यहां पर क्या करेंगे टिक है यहां से जाएंगे और हमारा रिपोर्ट इसे एक बार रीफ्रेश करेंगे तो पूछे का कि कौन सा चाहिए तो यहाँ जिरो टू कर दीजेगा और जैसे जिरो टू करेंगे तो यह जो आ रहा है ना इसके लिए परिशान होने की जरूँद नहीं है यहां से जाएंगे ना तो इसको हम यहां से डिजाइन गूप लें करेंगा तो इस तरह से पूरी की पूरी एक रिपोर्ट कार्ड बन जाएंगी आपके और जब प्रिच करना चाहिए ने यह कक्र चैश्य प्रिंटिंग के लिए आ जाएगा और एक एक करके पुसे शेर कर, thank you for watching this video.